अब अब करने के लिए आप लोग लिखोगे रेवेन्यू ये लेक्टर नमबर थ्री है फूल एंड फाइनल लेक्टर ठीक है जहां पर पढ़ने वाले हैं concept of revenue हाँ उतने ग्राफ्स नहीं है यहां लास्ट में है पर उसका schedule नहीं है इसी हो जाएगा don't worry चलो concepts of revenue समझते हैं सबसे पहली चीज कि पहला concept है जिससे हम लोग बोलते हैं total revenue तीन concept नहीं तो टोटल एवरेज और मार्जिनल ये तीन चीज़े हों लोग पढ़ने वाले टोटल revenue क्या है तो टोटल revenue का मतलब क्या कि अगर ये कितने मेरे बिके हैं मुझे कोई पुझे कि अब कितना कमाते हो calculator बेज के अगर मैं calculator की dealer हूई या वो पर लब supplier हूई हमारे पास सो केलकुलेटर हैं पचास का भाव है तो हम लोग टोटल कमाई कर लेते हैं पांच अजार की इसे बोला है टोटल revenue आने का पैसा कितना आता है तो हम लोग ऐसे करते हैं क्यों इंटू पी कॉंटिटी इंटू मैंने प्राइस कर दिया हम लोग będ को मैंने ख mans के आमोंस्या लोग क्राइए कई किया हूं वह प्यार habe इक्प्यार बहुए आप सब्शों का ये और वह सारे कमेंट सा रहेते हैं सब्सक्राइब कर्सक्राइब तो हमने एक special course बना हुआ है, pilot testing हमने उसका complete कर लिया है, उस course के अंदर आप UKIC online पे जाके या आपको फिर UKIC online की app पे जाके, 11th के live lectures वाला एक course है, 7199 रुपीज का, जिसके अंदर हमनों दो चीज़े आपको देते हैं, एक आपको notes मिल जाती है, तो आप हमारे साथ जो को रहता है, और Friday को रहता है, timing होदा है, 2, 3, 2, 3, 30 हाँ, अगर मान लो ये timing पे आप school पे होगो या तो आप को दुसरी activity में हो, जहां पे ये attend नहीं कर सकते हैं, तो आपको ये सारे lectures का video recordings मिल जाते हैं, as well as ये सारे जो lectures हैं, उन सब की PDF भी on the spot upload कर दी जाती है, अभी के stage के ये सारी चीज़े करके रखे, also we are planning to introduce कि जहां पे आप लोगों को exam के papers भी मिलते जाए, आपको exam paper किस्तेगी से practice करने हैं, क्या करने हैं, उसका क्या actual solution होना चाहिए, हो सारी चीज़े हम लोग धीर धीर डाल रहे हैं, तो अगर आपको हमारे साथ, और हाँ, अगर आप उसक सकते को comment के अंदे हैं, तो जहां पे मैं खुद आपसे doubt जो है, आपके on the spot clear करो, इससे एक आदत बहुत अच्छी बने ही, क्या आप मेरे साथ calculation भी करते जाओगे, मेरे साथ ही करते जाओगे, तो एक regularity आएगी, और in that case, अगर मानलो, आप Monday को, Wednesday को, Friday को, किसी एक दिन, मान चेक कर सकते हैं, तो यह recording पूरे साल तक रहेगा आपके पास, और सारी सारी नोट्स जो है, वो आपके घर पे deliver कर दी जाएगी, without any extra cost, तो नोट्स भी आपके पास आजाएगी, आप lectures को भी देख सकते हो, आपको accounts के जितने papers हैं, वो भी हम लोग देखेंगे, उसका solution भी मि सारी चीज़े करने माल हैं, तो वो सारी चीज़ों को अगर आपको जोइन होना, तो उस course पे जाके जोइन नाओ करके जोइन कर सकते हो, बाबाय शीव टाटा, continue with your lecture, अब आता है average revenue का concept, जिसमें हम लोग समझते हैं, कि total revenue अगर आपका पता चल गया है, 5000 है, अब कोई इंसा इंसान कैसे calculate करेगा, फटा-फट से कि 5,000 divided by 50, मरलब इंसान दिल, मरलब वो प्राइस कितना quote करता होगा, 100 rupees quote कर रहा होगा calculator, तो इसी ही ये concept को हम लोग क्या बोलते है, average revenue, आप average निकालते हो, कि ये कितने का एक calculator बेचता होगा, या बेचती होगी, ठीक है, और तीसरा जो concept है, जिसे हम लोग बूलते है, marginal revenue, same है, वहाँ पे total TC करते हैं, lecture number 2 में, अगर नहीं देखा तो देखते हो, यहाँ पे R हो गया, RN-1, तो उसे सब से ही जाएगा, और इसके example के तोर पे अगर देखना है, हम देखेंगे, अगर आप यहाँ पर पढ़ना चाते है, हमारे पास चीज़े है, और यही चीज़ आपको 12 में काम लगेगे, और यह नोट्स आपको UKC Online.com पे मिल जाएगी, Android RIS F भी है, गवतिल्य बैच में, सून यह सारी चीज़े अपलोड होगे, हम लोगों ने आपकी studies का जो सफर है, वो और engaging हो, और effective हो, उसके लिए एक product launch की है, देखत लोग हमारे साथ accounts और states के questions घर बैठे solve कर सकते, क्योंकि हमने book design किये कुछ इस तरीके से, जहां पे questions है, और उसके नीचे एक space दी गई है, जो हम यहां पे questions solve करेंगे, वो वहां पे कर सकते, और साथ-साथ में practice sums रखे हल lecture के बाद, जो आपको करने है, जिससे आपके concept हो जा जाएगी बहुत ही better, क्योंकि कर रहे हो हमारे साथ solve with the help of this books. उसके लिए हम लोगों ने कुछ इससाब से किया है, और काफी chapters में मैंने summary दी है, कि आप यह summary देख लिए आपके लिए और easy हो जाएगा, और especially अगर आप यह videos भी देख रहे हैं साथ-साथ में, और वो notes को भी follow करेंगे, तो आपके लिए और आसान हो जाएगा, तो अगर आपको चाहिए, तो इट वुड़ कोस्ट ओनली रुपीज 4,100, don't worry, delivery charges है, वो हम लोग बैर करेंगे, आपके लिए तो इतना तो हम लोग कर ही सकते हैं, ठीके, तो यहाँ पे जितनी भी सारी चीज़े हैं, यह हमारे में 4 subject की notes, वो आप लोगों को सिर्फ 4,100 में मिल अगर कुछ भी doubt हो, कमेंट सक्षिन में आप कमेंट कर सकते हो, तो बस हमारे YouTube वीडियो के साथ, यह बुक्स के साथ, आपकी प्रेक्टिस हो जाए कि एक लेवल उपर और वही चीज़ चाहिए, हम लोगों को जहां पर मांक्स अची ते के सिस्कोर अगर पाए, तो हैपी ल हमें आपको मिल रहे हैं, क्योंकि आप डिस्काउंट विस्काउट लोगे, तो आपका marginal revenue कितना होगा, 2018-2000, तो आपका marginal revenue होगा 18, यह formula को अगर डालू, तो marginal revenue होगा 18 अब जाते हैं, लास्ट पॉइंट पर, अब यह तीनो जो revenue पढ़े, वो perfect competition में कैसा होगा, perfect competition basically क्या है, जो हम chapter number 6 में पढ़ेंगे, तो don't worry, perfect competition ऐसे ही होती है, अभी के लिए याद रखना, जहां पर market price, average revenue, marginal revenue, सब यह चीज़े सेम रहेगी, हर चीज़ सेम रहेगी, बस खाली total revenue बढ़ेगी, यह figure आपको याद रखना है, ठीक है, यह चीज़ आपको याद रखना है, कि total revenue बढ average revenue is equal to marginal revenue is equal to price, यह सब कुछ सेम रहेगा, क्योंकि you have not studied perfect competition, chapter number 6 चलानी है, तो chapter number 5 में अभी के लिए याद रखना, और last में जाता है, that is, कि total marginal average revenue under imperfect competition कैसा रहता, तो imperfect competition में यह सारे नाम रहता है, यह याद रखना, और यहाँ पर seller धीरे-धीरे price reduce करता जागा, और at the end ऐसा हो would be greater than marginal revenue, पर दोड़ों ही धीरी-धीरे कम होगा, ठीक है, तो यह चीज यहाँ पर complete होती है, हमारा chapter number 5, यह इसका diagram ही याद रखना है, कोई schedule नहीं है, और यहाँ पर chapter number 5 complete होता है, मिलते हैं, next time, तब तक के लिए everyone, bye-bye. झाल